दोस्तो कि आप भी मेरी तरह इस दुनिया के बारे में रोजाना कुछ ना कुछ जानना चाहते हैं तो आप बिल्कुल सही जगा पर आएं आज मैं आपको एसे दस हिरान कर देने वाले एंड्रेस्टिंग फेक्ट बताने जा रहा हूं जिनके बारे में आपने कभी सोचा होगा नहीं कभी किसी से सुना होगा चली जली से वीडियो को स्टार्ट करते हैं दोस्तो आज कल हमारे भारत में पैट्रोल के बढ़ते दान से कितने लोग परिशान हैं यह तो आप जानते ही होंगे लेकिन मैं आपको बता दू कि पूरी दुनिया में सबसे सस्ता पेट्रोल होता है वेनेजु एडा नाम के एक देश में मिलता है और वहां एक लीटर पेट्रोल की कीमत आप जानकर हैरान हो जाएंगे जिरो पॉइंट जिरो टू डॉलर है जो कि हमारे इंडियन करेंसी में एक रुपे या पचास पेसा होता है फैक्ट नमबर टू दो तो आज कुल सभी घरों में बिजली का करेक्शन तो होता है और हम इंडियन अपने घरों में जादा बिल ना आए इसके करन कितनी मैंटेन के साथ बिजली की खपत करते हैं यह तो आप जानते ही होंगे लेकिन क्या आप जानते हैं कि पुरी दुनिया में कतर एक एसा देसे जहां सबसे सस्ती बिजली लोगों को मिलती है फैक्ट नमबर तीम दोस्तो आज कल इंटरनेट के पीछे लोग कितने बिवाने यह तो दोस्तों मैं आपको यह बता दूँ कि जितना सोना पुरी दुनिया में मौजूद है उसमें से 11% सोना तो सिर्फ हमारे भारत के महिलाओं के पास है और पुरी दुनिया में हौंग कॉंग ही एक एता देस है जहां सबसे सस्ता सोना मिलता है लेकिन में आपको बता दूँ कि अगर कोई गलेरी मर जाती है अन्य गलेरी उसके बच्चे को गोज ले लिए और वह बिल्कुल अपने बच्चों की तरह ही उसका देख़ाल भी करती है लेकिन हरियर नाम का एक पक्षी है जो कभी भर्ती पर अपना पे नहीं रखता Pack No.3 दोफ्टर हमारे भारत में, हमें पहले क्लास से ही एक्जाम देनी परती है। दूठरे क्लास में जाने कि लिए, लेकिन जपान में किसी भी बच्चे को 10 साल तक एक्जाम देने की जिवरत नहीं परती है। तो दिना एक्जाम दिये ही, दस साल तक पढ़ाई कर तक है पेक्ट सुपर एक दोफ्तर ये तो आपको पता ही होगा कि हर एक देश की अपनी एक राजदानी होती है लेकिन मैं आपको बता दूँ कि दक्षिन अफ्जी का दुनिया का एक एसा देश है जिसके एक नहीं दो नहीं बल की तीन राजदारी है और वो ये हैं प्रिट्रोरिया, ब्लाउम पॉंटेन और केप टाउन पेक्ट नमर्ण 9 दोस्तों आज कल बाहनों की ज़्यादा संख्या बढ़ने से एक्सिडेंट काफी ज़्यादा बढ़ गया थी और इसी बात को देखते हुए आपको मैं बता दूं की दुनिया का सबसे पहला एक्सिडेंट अर्ट्रासों इंक्यानों में अमेरिका में हुआ थी दोस्तों आज कल पेड़ों की कितनी कटाई हो रही है ये तो आप जानते ही होंगे और इसी को देखते हुए आप इंट्रस्टिंग प्रेक्ट जानना चाहते है तो आप हमारे शेयर को स्काइब कर लिची और बैल नोटिफिकेशन को और पेक्लिक कर लिची ताकि मेरी आने मली हरी की वीडियो को नोटिफिक्स आपको जलसे जाए निए तब तक फिलिए जिए